अरे वो सब मेकप है रहे हाई भाई है भाई हेलो भाई कैसे तुम लोगों को शरम नहीं है न बिलकुल पढ़ाय लिखाई काम भंदा छोड़के बस यहाँ बैट के पकोड़े खाने है थू है तुम्हारी जिंदर भाई बत करो ना बैट-बैट कुछ नहीं बोलूँगा भाई वो कुछ खाना है क्या है मोहन हाँ चार प्लेट लेके आप पकोड़े के लावा कुछ भी लेके और सुन मेरी बात कान खोल के एक दिन में तेरा पूरा का पूरा होटल खरीत लूँगा ऐसा क्या मेरी दो प्लेट पकोड़े यार इंप्रेशन छाट रहा हूँ करने देना अरे क्या बात है आज तो टोपी लगा के लाल लाल टमाटर लग रहे हो है क्यों सहीं नहीं लग रहे क्या है अब टैक तो निकाल लेते शिट अभे तू पागल है क्या ओनलाइन मेंने हाफ रेट में खरीदा है यार यह मुझ मुझे तो बहुत जोरों की भूख लगी है कितना हुआ रहे दोसों मिलिया था अरे तु पागल है क्या यह तो 50 रुपे मिलता है कहां से लिया था चलना कुछ भी पहे करा है तुछ चल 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 आज तो हमारी ड्रेस में चलना कोई नहीं सकता ऑनलाइन मेरा एक है पाया है तु लेगा ना तो तु अच्छी में इस ड्रेस को जला दूगे तु अरे यार तेरे जिरे जिरे अप्रा देख रहा है तु थेंक यू मुझे रिप्लाई देने के लिए तुमको शरूर्म नहीं आती है क्या तु दिलवाऊंगा मैं कसम खा के बोल रहा हूं आ बैधों तु बैटना मैं देता हूं अरे तु जाधा ने लोगों ने खाया तु बिल हम लोगी देंगे ना अरे और रहने मैं देता हूं जऴ। क्यों क्या हुआ नीचे पैसे क्यों फेक दिये उठाओ पैसे जोड़ो मुझे जा कर रहे हो कहां लेकर जा रहे हो रुको छोड़ो मुझे कर दो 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 तो अब मेरी बात सन्टी आप शांती से यह लोकेशन डेंजरस सकती यह पर मैं नहीं हो मुझे तुम्हारे दस मिनट्स चाहिए बस मुझे जो बोलना है मैं बोलूँगा और खुद चलाँ समझ गई कर दो कर दो कर दो प्यार से बोल रहा हूं तो समझ में नहीं आ रहा है क्या कर दो कर दो कर दो वे आज इस गाल पर थपड मारा है ना कल वहीं पर किस करोगी याद रखना ऐसे डरा की रही हो मेरी इगो के लिए बहुत कम लगा बहुत ही कम लगा ठीक है ट्राइ करो देखेंगे क्या हुआ था तुमारी गलती थी ना तुम नहीं हो क्या है यहां यहां पुषपा थी ना ट्रांसफर हो गया अरे यार अबताओ तुझे इतना क्यों फील हो रहा है अच्छा कितनी बार बोलना पड़ेगा चोड़ो से चलना यार अच्छा ठीक है मैं देखता हूं अरे तिर पाटी साथ क्या सर से बात करने क्या जा यहां से मोशन हो तो यह बदल गया यह तो फेंड में लिए होगी इसलिए फूल पर बात कर रहा है तो समझ गए अबरना दूंगा एक यह दिखने भी इतने जोट है इसे काम इसने दिया वागा यह ज़रूर यह अच्छा लगता है क्या तुम्हारा क्या करूं मैं बाई असल में सोसाइटी बहुत अच्छी बाई हर जगह लडाई होती है चाई के लिए लडाई टिपिन के लिए अब ही कहली की दो बाद है मंदिर के आता तो थोड़ा सोन आले लिए फूड़ा साही सुन आलिया था लेकिन इन लोगों ने कुछ गलात है बोल के मुझे दर लेगे चले आए अरे वह कान ने उतले हैं अन्पलों और किये बार में तो ब्टां है कि तुम लोगों ले तो अच्छे से मारने का ना क्या हुआ आजकर खाना उनों नहीं का रहा है एक नंबर के बदमाश है यह अच्छे से ताला शीलो इनकी पथर अप्थर क्यों लेकर आया है वह पिछली बार आया था तो आपने एक हफ्ते के लिए अंदर रखा था इस पता है कि आपको आप यह अंदर रहे के देखो आपको पता चलेगा एक काम करते हैं बेग बहुत जैसे हर देने टार्स करकते लड़किया चाहिए एक चाहिए बड़े साब आए तो हड़ीया तोड़ देंगे लेकर जाओ इनने एक हैं दख्का मत देना चल बे चल इनको रिस्पेक देना नहीं आता यार पंखा नहीं चल रहा है अभी तक रिपेर नहीं करवाए गया वे उधर टेबल रखा है खोदी चड़के रिपेर कर ले हेलो हम लोग प्रफेशनल चोर है यह सब लाइट मोटर फैन रिपेर करने नहीं हम लोग ख्वास करता है जाके बैठ उतर जब खेलने के लिए आ इनको एक और बक्रा मिल गया हलाल करने के लिए उसका मुझ देखना एक बज़र है बक्रा के तरह ही लग रहा है ए हीरो चल इसके लगने वाले तुम चोड़ो ने तो तुमें भी मारेंगे है ना उसे हम के लिए लगता है अच्छे से दोया है तेरे तो बहुत सारे फैंस है चल यह लोग कर क्या रहे है समझ में नहीं आ रहा है यह तो हम सभी बहुत खदरनाक लग रहा है चल अरे यह इसका चक्या रहा है अरे यह क्या वो खुदी जा रहा है क्या है यह पता नहीं यार इतने लोग क्यों आरे आफिल से किया क्या होगा चड़ो खेलते हैं पैचारे को बहुत मार रहे हैं इसे बहुत सारे लोग आके मार रहे हैं आखिर इसने किया क्या होगा मुझे क्या पता यार उससे पूछो ना ऐसा क्या हूं जो मेरी इतनी कुटाई की है ना इसका बदला जरूर लूगा बाई इस रूम में हम लोग भी हैं क्या हुए जरा बताओ ना अरे अपने बार में बताना यार क्या कान करके आया है तु बताना अरे मेरे बारे में छोड़ो पहले ये बता तुम दोने है कैसे सोशल सर्विस वो क्या ना कि बाहर औरते सोना पहन के ज़्यादा ही गुमती है तो उनका बाहर हलका करने के लिए हम लोग उसे चुरा लेते है ये सोसाइटी इसको चोर कह रही है छे हमारे बारे में छोड़ो भाई आखिर ये सब हो क्या रहा है कोई भी आता है तुम्हें फोड़ो देता है वो जो पहले वाला आया था, वो मेरे पास के गाउं का सरपंच है, वो जो दूसरा वाला था, वो जाडिया, वो मेरे गाउं का सरपंच है, और जो वो तीसरा वाला आया था, वो नाटा, वो MPTC है, बाद में GPTC, MLC, MLA, ऐसे आते रहेंगे क्या, तु चुपकर, अच्छा वो आके बार बार तुमको मार रहें, अखिर बाद को है, अरे मेरी कहानी छोड़ो यार, रामायन जितनी लंबी है, अरे चाहे मा भारत हो, या रामायन हो, बोलो ना भाई, ठीक है, तो कहां से शुरू करूँ, वो रूदर नाम के एक अगादमी था, उससे शुरू करता हूँ उसकी शेकल मुझे पसंद नहीं, वहां तो नहीं करूँगा, जब मैं पहली बार स्वाती को मिला था, वहां से, यहां से भी नहीं करूँगा, इधर अपने पास ना बहुत टाइम है, आराम से बोलो, हम लोग आराम से सुनेंगा, बहुत टाइम है, अरे, भागो यांसे, नहीं कुछ नहीं किया, तुम इंजान हो या जानवर, इतना लेट कोई उठता है क्या, नागा तुम तो ग्रेट हो यार, बड़ा हात मिला जा रहा है, इतना सीरियस डिसक्रिशन, अरे भाई, नागा ने बहुत बड़ा मैटर बताया मुझे, यार देख वो सब ठीक है, प कब से शुरू है तुम दोनों का यह, मैं इसके उपर हाथ रखकर बताती हूं, कि इस लड़के के उपर उत्रा है, मंगलवार की रात को, सोना और काली मुर्गी, और उसके साथ में दारू, यह सब करना होगा, फिर यह उत्रा छोड़े गिरे, उत्रा, यह कौन है और कहां से आई, वो क्या है हमारे गाउं में, एक बात बहुत फेमस है कि वहां उत्रा नाम का भूझ, अब यह सच है जूट, किसी को नहीं बता, उसे चोड़ो, अपने बारें बताओ, मुझे छोड़ो यार, मैं नहीं आओ तो, छोड़ो ना, चोड़ सब्सक्राइन, इस हमें उत्राइता प्लाव जाए अपने ऐव तुजे क्या हुआ, किसी और मैंना किसी बाजी राउ से कम नहीं हूं, मैं तुझे क्या हुआ, हुआ? जहते हैं तो एका एक जो पिर्दैने संटोना के तरेज़ए वर्ड़ा मीशान के वितले समय है तुदू एक मेरे टुक्ना अबे जा इसमें क्या है उत्तरा के बारे में बोलने के लिए इतना ड्रामा किया गया इसलिए इसलिए मुझे घुसा आता है तुमने का शुरू से सुनाओ अब सुनाते समय सुसू लग गई तो इसमें मेरी क्या गलती सुसू से याद आया बच्पन में हम लोग कड़े होके खुब कॉंट्रेक्ट बाहर के लोगों को दोगे हां नमस्ते मेरे को और पैसा किसी और को आप फिर क्या बोलू मैं हाँ वो तालब के कॉंट्रेक्ट के बारे में क्या जोटा सा कॉंट्रेक्ट है भाई वैसे भी हम आपको छोड़कर आखिल क्या करते हैं चुप रहों देखो बाद में फिर नहीं बोलेगा है हलो हां भाई काओ वे अरे भाई उत्तर साइड में हूँ रंग नायका मंदिर के नीचे सोना है वही देखने जा रहे हैं हम क्या यार तुम लोग कभी रही सुद्रोंगे जाओ मरो कि मार उसको कि सिर्ट और ऊजसका है मर यार है इगा है यूज बैर में तरना न लग रहा है और तू अराम से देख रहा है वो इनजानों को मारें और देखकर पापा सच में मारने को थोड़ी कह रहा हूं पिक्चर चल रही है तुझे यह देखकर जरा भी डर नहीं लग रहा क्या चाहते हो पापा टीवी बंग कर दू इसका मतलब तो कुछ काम नहीं करेगा कभी अरे पापा रात में किसे नौकरी मिलती है कल बात करेंगे बिखारी ज काम को आके टीवी बिना देखें तो फिर क्या करें पापा मुझे नौकरी मिल जाएगी सेलरी लाके दे दूंगा अभी परशान करना बंद कीजे तु चुपकर तु किसी की नहीं सुनेगा सारा दिन मौज मस्ती के सवाए तो यह कोई काम नहीं है और तेरे साथ तेरे दो निकम्मे दोस्त सिनिमा और लड़कियां छेड़ने के सवाए कोई काम नहीं तुम्हें पूरा गाउं ठूकता है तुम पर पापा आपने घर में गाली दी जरा फिर से बोली एक कान के नीचे दूंगा बखवास करता है जा यहां से पूरी दुनिया में तुछ से ज्यादा निकम्मी उलाद कोई नहीं है कि काम करना कब सीखेगा तू खुद कमा खुद खर्च कर बड़ा आया जा यहां से लाइफ में तो टॉर्शर चली रहा था देखा किसी की बाइक भी पंचर हो गई पाड़ी पंचर होगे जैवे बेटा इसे क्या तुम थोड़ी दूर छोड़ दो के क्या ठीक है जा भी अज़वा आदम के जमाने की गाड़ी छोड़के तुमारे पापा नई गाड़ी त्यों ले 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 लेते होटल से था पैसा आ पीने आम में से बड़ा देता है क्या पकॉड़े अपना लेक्टर बंद कर समझाँ स्पीड में चला चल्ट क्या बोला तुने पकॉडा तो तेरे होटल में पकॉड़े को मैंने पेमस किया है अच्छा ऐसा क्या हुआ है। रोक्यू दिया। है लो क्या है। तुम और तुमारी खठारा गाड़ी दिवाँ खराफ कर दिया। उपर सो गाड़ी बगे। अशीरीे ओवर एक्ष्ण नहीं करना चाहिए पेट्रोल खत्म हूआ होगा। हुआ हो जाता है कभी कभी बता नहीं सुभी किसका मूह देखके उठा था हां बोल रहे हां किदर हो घर पे वो बोलना क्या बात करनी है काडी में पेटरोर खतम हो गया है यहां पे जल्दी कहां पे रोड के बीच में खड़ाओं तो हाईवे के तरह फाएगा तो मैं धिक जा सुन इसके ऊपर चड़ाओ ना मजे ओको एक बार आवास करो ना प्लेज एक बार करो हुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ लाट हो गया प्यार और शादी वसी ही था क्या यह भी ना या लड़की खुब सूरत होगी तो तुम कुछ भी करो गय क्या हैं हलु मेरा वख प्यार सच्चा है यह टाइम पास नहीं करता मैं तेरे जैसे ही लोग ना एसीड फेकते हैं तुम जैसे चोरु को क्या पता प्यार क्या होता है मैं बताता हुआ कि अच्छी आवास है ना हुआ है ये राजो हाथ पर चोड लगें किया जो हाथ को यसे किया तूने अभे अन्दा होगा क्या नहीं गड़ी यह अभी ओनलाइन शेमाई यह गड़ी ओनलाइन करी ता इसलिए हाथ को यसे किया है अगर जब्ड़ गरी तेका तो पैर का करेगा तुम आ तुम पर फे और वह तुम से क्या चुपाता है तो तुम्हें हाट डगा जाएगा क्या चुपाया है मैं फिरी में कुछ नहीं बताता हूं अरे फिरी में क्यों क्वाटर के लिए पैसे दूंगा ना चल बता हएं होटल वाले के बेटी के साथ है इस सुपले मेठी एऽ पता है टूने इतना कुछ घ्य कर भा जां ओघ नहीं देख लूंगा इंघ यह आज़ात में नहीं है यह बोल रहा था मेरे बारे में चल चल बहुत हो गई तेरी अक्टिंग अब बंद कर अपनी अक्टिंग समझा अच्छा तुम उससे और भी कुछ चुपाना चाहता है तो ने कुछ नहीं चुपाया वाई चुपाया वाई क्या वोटरेश्यान करके याखिर बात किया है उसके बाद मुझे इल्जाम लगा ना अच्छा तू अपनी कहानी मेरे मुझे सुनना चाहता है क्या बोलता नहीं कुछ भी बहुत जाते जा रहा है और टो किया है स्वाती ये लो अपनी नोट बूक शेलू मुझे पता है वो दोनों मेरी बारे में ही कुछ बात कर रहे हैं ना वो क्या बात कर रहे हैं मैं इतनी क्लोस फ्रेंड हूँ फिर भी मुझे नहीं बोला ना क्या एक्टिंग कर रही हो ची ए क्या बात कर रही हो तुम मैं तेरे बार गा कयो है बाते हो रही है में हिसा लो दुम लोड पर कुछ कर रहे थे चिछी ऐसा केनी पूराओ बोल रहा है येलो अपनी जारी हूं गाओं में इसा कौन कर सकता ह्याँ दूर वह कावं होगा है और शंकर के पास आना तो शंकर बड़ा मज़दार है शंकर बड़ा मज़दार है मलिंगा मत मगया किया थिकलत है तो घास मंगा मैं खालूँ पर पकोड़ा न ही यह क्या बात कर रहा है तु इस होटेल में खाम किया aja कि他 यह क्यों शो धाल जाيرة है यह तु यह बखबख कर रहा है बैठ जा ऐसा नहीं है तुमने कुछ कहा और इसने भी कुछ कहा बोलने से कुछ नहीं होता पकॉड़ा ही आएगा और हम पकॉड़ा खाएंगे यह मलिंगा हां पकॉड़ा लेकर रहां अच्छा अब यह मुझे फिर पकॉड़ा बने कैसा लिखाया है आपके मारने के बाद ही किर गई चुपकर और जल्दी से प्लेट उठाओ कॉछ एक मिनट स्वाती एक मिनट रखो न देखो तुम मुझे गुस्सा हो यह पता है पर क्यों हो यह पता नहीं तुम सोच रही होगी यह भी क्या मुझे चुपक गया पर मुझे चलता है मेरी बात का जवाब दे तो मैं चला जाओंगा ठीक है मैं क्या करूं जब उस दिन तुम्हें लाल साडी में देखा तब से मैं बावला हो गया हूँ रात के नीन दिन का चैन दोनों चला गया है वह पेड़ देखो मुझे उसमें भी तुम दिख रही हो उसकी पतियों में भी दिख रही हो देखो आप मैं कुछ बोलूगा असना मत फोड़ा कंट्रोल करना यह बात बोलनी ज़रूरी है सुबे पॉटी करते वक्त भी दिखती हो इसलिए अब मैं समझ गया हूं और तुमस लेकिन जानता हूं तुम नहीं बोलो की मैंने फिर भी बोल दिया क्योंकि मैं बोलना चाहता था अब डर लग रहा है कहीं तुम ना ना कहदो मैं यह भी सोच रहा हूं मैं किसी दिन तयार होके आओंगा करूंगा तुम्हां बोलोगी ज़रूर यह जानता है टाइम लेलो म मुझे कोई जल्दी नहीं है चलो मैं चल्दा हूं हुआ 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 है अब एक घंड़े से साइलेंट हो दोनो कुछ तो बोलो देख भाई इस दुनिया में अगर दोस्त नहों तो कोई भी प्यार करने वाला जीते का नहीं और ठीके का भी नहीं कलो सच बोलो देख भाई मैं स्वाती से लव करता हूं यही बात में तो तो स्रिफ सोच रहाता पर बताना कुछ नहीं चाहता था न अरे वो बात नहीं है यार चोड़ यार तेरा प्यार ऐसे ही अमर रहे वो दो दिन चले या दो साल चले उसमें क्या तुमको बरबाद होना है तो हमको क्या अरे यार यह प्यार के स्टोरी मैंने कितनी देखी है बारिश की तरह आती है और फिर वापस चले जाती है अरे मैं स्वाती से सच में प्यार करता हूं यार रिली लव हर शी सच अ ब्यूरिफुल गर्ल या ए भाई रुको तुम सच में महान हो वो लड़की तुमें पसंद अरे बस खातम हम लोग तुमको सपोर्ट करेंगे ए चलो रहे यह किसका कॉल आ रहा है हलो कॉन शैलू मैं अशोक बोल रहा हूं अशोक हाँ मेरा नंबर किस ने दिया तुम्हें इसकी तो मुझे कॉल किया वो क्या है ना शैलू एक है एल्प चाहिए क्या है वो तेरी फ्र मेरा फेबरेट रेड वाला ड्रेस खरीद के दो कि क्या रेड ड्रस खरीद के दूगा ना वो क्या है ना परसो मेरा जिगरी दोस्त अबराट से आ रहा है उसका यह बहुत बड़ा शोरूम है वहीं से लेके दूगा ठीक है फिर मुझे मैसेज करना ओके हां मोटी तुझे जरूट रस्ते लाओंगा अरेश्वाद दो तो तहीं भी काम बनता है कमीने ने फोटोस भी ले लिए है स्टुपिट गईगा अरे वो सब मेकप है रहे हाई बाई है तुम लोगों को शरम नहीं है बिल्कुल पढ़ाय लिखाई काम भंदा छोड़के बस यहां बैट के खाने थू है तुमारी जिंदर बद करो ना बैट कुछ नहीं बोलूंग भाय वो कुछ खान आ है क्या मोहन हना चार प्लेट लेकिया है और शुन मेरी बात बात बांत चार pleasure के लाँ प्रेट लेकर प्रेट अने क्या मैं। तो टोपी के लाल लल अट्र लग रहा है क्योंँ च्ट अबे तू निकल ल điều है अनृ तू पागल है क्या अवे तू पागल में खरीदा है यार यह मुझे पसंद नहीं आ रही है वापस करूंगा तो वापस लेगा क्या ठीक है ना चल मैं तेरे को नई शट दिला दूगा यार तू भी क्या समझता है मुझे ए मोहन इसके लिए भी एक प्लेट ले क्या यह लीजिए अरे यार मुझे तो बहुत आपको नहीं सकता है अनलाइन में एक पाया है उसे तु लेगा ना तो तुझे अपैसे में अच्छा दूगे अरे यार तेरे जिए अप्ला देख रहा ना तू थैंक्यू मुझे रिप्लाइ देने के लिए तूम को शरू नहीं हाती है क्या तूम कुश्यरू नहीं आदी ह तू बैठना बेल मैं देता हूँ अरे तू जादा स्याड़ा है क्या पकोड़े हम लोगों ने खाया तू भी लम लोगी देंगे ना अरे रहने देता हूँ ना हम खाते हूँगा क्यों क्या हूँ नीचे पैसे क्यों फेक दिये उठाओ पैसे आए छोड़ो मुझे जा कर रहे हो कहा लेकर जा रहे हो रुको छोड़ो मुझे क्यों आए गया तुमारा अब मेरी बात चुन हाँ हम् शानती से यह लोकेशन देंजरस सकती है पर मैं नहीं हो मुझे तुम्हारे दस मिनट चाहिए बस मुझे जो बोलना है मैं बोलूँगा और खुद चला जाओं समझ गई ना प्यार से बोल रहा हूं तो समझ में नहीं आ रहा है क्या अरे पगली मैं तेरे लिए अपनी जान तक दे सकता हूं यह थपड क्या चीज है अज जिस गाल पर थपड मारा है ना कल महीं पर किस करोगी याद रखना ऐसे डरा की रही हो मेरी इगो के लिए बहुत कम लगा बहुत ही कम लगा ठीक है ट्राइ करो देखेंगे आया है ना उसको दस घंटे भी नहीं रहने दोगे और उसमें मुझे मिला क्या रहे वो क्या सर दसलाक आया है ना क्या नौ लाख पचास हजार ही है क्या रहे जाके पचास देखो अरे जिजा जी आपके शादी में एक कुत्ता देने वाला था लेकिन आपने ना किया अभी समझ में आया मुझे क्यों क्योंकि उसको भी खाना देना है ना क्रासफ की और अवी क्रास आठीत है क्या है रहे क्या यह एक्स्पोजिंग क्या है बटन टूट गया है इससे साथ conson कर रहे हो यह तुम उस तरफ देखो । मरतन टूट गया है तो नया लगाना चाहिए इसे पाहर नहीं आना चाहिए ta समझ रहे हो ना यह पिंदो यह क्या करियो मूँ बंद करो ओके हम उधर देखो सारी यह यह मेरा है इस प्रॉपर्टी बिलॉंग्स तो मी मी का मतलब यू मेरा ही है समझ में आया क्या मैंटेन करो जौब कि तेरा तो पूरा लुकी चेंज हो गया क्या बात है अच्छा अच्छा आप सिन्मा सुनना इसकी तो बात भी नहीं करने देता है पुद्धिश्पली गाउ है ना वो सोना लिने गए है क्या पतकर रहे उन्हें पता चल गए और तुझे नहीं पता चला मुझे कैसे पता चलेगा क्या हुआ हमारी जिंदगी कभी नहीं बदलने वाली तुमको और अशुक को बोल रहा था लेकिन तुम लोग मेरी बात नहीं सुनते ना मत सुनों हाथ में मिलाता लेकिन खानी नहीं दिया तुम लोगोंने चै क्या हुआ रहे लाइफ सेट हो गई होती तुम इंधर आओ बटो एक हप्ते से में बड़ी मुश्कल से पता चला है कि मंदिर के पीछे सोना है पर उनको कैसे पता चल गया और वो भी रात तीन चाले गया अभी लाया अरे सुननो अरे अब किसका फोन है तेरी गाड़ी के चापी चाहिए कहां जाना है यही पास में जाना है उसमें पेट्रोल नहीं है पेट्रोल दलवा लेना आ आजा पापा हाँ बिटा मैं कॉलेज जाओ क्या तुम्हारी मा के थे बिताश ठीक नहीं है आज कॉलेज मज्जा बिटा ग्रहा का रहा है ना थोड़ी हेल्प हो जाएगी ठीक आजी Sवरी बेपी, मैंने है आसावी सवरी बेपी क्या रोमैंटिक प्लान बनाया था लाइफ में पहली बार गल्फिंड के साथ पिक्चर देखूंगा वो भी कॉर्णर सीट पर बैठ कर रुमैंस होगा हगिंग होगी किसिंग होगी पता नहीं क्या क्या होगा पर साब गडगोबर हो गया पता नहीं वो मुझसे प्यार करती ह है या नहीं फोन करता हूँ नहीं मेरा प्लान उसने खराब किया है फोन भी वही करेगी जब मैं इसे दो दिन तक फोन नहीं करूंगा न तो रोते दोते मेरे पास आएगी फोन तो आगे नहीं उठाओंगा चाहे कुछ भी हो जाए उठाई लेता हूँ क्या हूँ पर लंबी बात नहीं करूंगा तुमसे बहुत इंपोर्टन बात करनी है सुभा मिलो मुझे मुझे मिलना है तो अपॉइंटमेंट लो I am busy right now पहले सुनो मेरी बात तुम्हें अभी नहीं सुभा बुला रही हूँ समझे क्या हूँ क्या हू तुम्हारे साथ पिक्चर देखने के लिए मैं ब्लैक में इतनी महनत से टिकेट लेके आया था पर तुमने मेरे प्लैन की मेरे सामने पुंगी बजा दी क्या हूँ बोलती बंद हो गई है पता चला ना मैंने किन्नी महनत की थी है हलो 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 हजीब लड़की है बिना बाय बोले फोन काट दिया लड़कों की तो सच में कोई इज़त ही नहीं होती इसकी इतनी हिमत मेरा फोन काटती है इसकी तो अब दी फोन करके इसको सबक सिखाता हूँ क्या कर रहा है बे कुछ नहीं पापा पढ़ाई कर रहा था पता है कितनी पढ़ाई कर रहा था पोन पे ल मुझे वरम पता है । यही चोर है। को बहुद है। बहुर मुद बहुद बोल नुश्च कि ऐसरों कल सबासरय भी है डिस्टर्ब कर यार कि अरे भोल ट्रॉब असे सुल मूद बात करszty़ और मुद करें था इस एक पलता तो जल्दी मजाग बहुत हुआ तुम्हारा बताओगे भी यहां पर मीटिंग के लिए आये हो कुछ नहीं भाई वो लड़के कुछ बताने माली तुम्हारी लवर और लव स्टोरी यह निकालता हूं तुमने कभी किसी से प्यार किया है क्या तेरी लवर तुझे चोड़ के किसी और के सा इसी बात नहीं आ रहे इसकी नहीं नहीं शादी हुई है उसे बाहर लेकर गया था लेकिन वह भाग गई गाड़ी गई सोना क्या पैसा अरे वो सब किलर करके आना चाहिए था ना तुम्हें तंग करते हो उन्हें शादी की क्या कोशिश में लगा हूं करना पड़ जैसे च अधिये ओ दुरुपदी फोन में रिकॉर्डिंग का यूट्यूब में डालेंगे देखो वल्टसाप में सबको भेज दूंगा हुआ हुआ है है लो मारो तु शुरू कर भाई तुम्हें क्या सोचा मैं डर गया अब देखो मैं तुम्हारा क्या करता हूं चलो शुरू करत सब्सक्राइब करते हुआ हमारा प्यार सच्चा है क्या हमुझे पता है पता चल गया मुझे तेरा टाइम पास प्यार सब्सक्राइब मैठर क्या है यह तो बताओ ऐसे जा रही हो हमारा मैठर कल घर में पता चल गया है रात कितना जगड़ा हुआ पता है पापा मुझे अभी शादी नहीं करनी फिर क्या करूगी पढ़ाई करूंगी हाँ पढ़ाई तो कर रही हो पढ़ाई करने के बात क्या करूगी बताओ बात मत करना? क्या हुआ? क्या हुआ जी? उससे क्या पूछ रही हो? पूछना है तो अपनी बेटी से पूछो ना? पापा, आपको जो भी बोलना है तो सीधा बोलो. ये काफी है? या और भी सीधा बोलना है? तेरी बेटी ना अपने बॉआइफ्रेंड के साथ फिल्म देखने जाती है? इतने दिनों से मेहनत मजदूरी करके जी रहा हूँ. लेकिन तुम्हारी बेटी सारी हिज़त को मिट्टी में मिलाने पे तुली है. अगर काम धन्दा मन कर दिया ना, तो सब लोगों के हेकड़ी निकल जाएगे तो तिनों में? बात समझ में आई क्या? मुझे कितनी डांट पड़ी है तुम्हें पता है? अब मैं उस घर में नहीं रह सकती हूँ. टाइम तुम बोलोगे या मैं बोलू? हम कल घर से भाग रहे हैं, ठीक है? ठीक है, हम दोनों कल भाग रहे हैं, पैसे लेके आओगी ना? नहीं. तो फिर सोना ले आना? सोना वोना नहीं लाओंगी, सिर्फ पहने वे कपड़ों में आओंगी और कुछ नहीं लेकर आओंगी. छे महीने बाद हमको फिर इधर आना है. मेरे घर के सामने जो जगा है न, उसे खरीदना है. उसमें बिल्डिंग बनानी है, मेरे पापा के सामने ही कार में जाना है. मुझे डाटेंगे, क्या? बोलूँगी मैं. क्या? क्या गाच है महीने? घर के सामने घर और घर के साथ साथ कार तेरे बाप के घर से बड़ा घर बनाना है और उसी कार से उनके घर के सामने से निकलना है यहार तेरे सपने तो बड़े फास्ट है पर होगा कैसे यह सब मुझे पता नहीं तुम्हारे उपर मुझे भरोसा है कल हम भाग रहे हैं यह फे के बाद ही होगी यार सच का हूँ तो मुझे बहुत डर लग रहा है जेब में फूटी कॉड़ी नहीं है नोकरी कोई देता नहीं है मेरे बाप में कोई जमीन भी नहीं ली जिसे मैं बेच सकूँ और उसे तो छह मेने में बड़ा घर और कार दोनों चाहिए उसके सबने सुनक कर तो यार मेरी घंटी बच गई अब समझ में नहीं आ रहा है क्या करूं तुमको कुछ भी समझ भी नहीं आएगा यह तुमको उस लड़की के पीछे घुमने के पहले सोचना था सिनेमा और पार गयते ना तब सोचना था बड़ा आया अब कुछ नहीं पड़ेगा इसको स चले जाना अरे तु चुक कर यार वह पांच सांथ हजार में इसका क्या होगा हां मैं दादी की चुडिया बेचके दस हजार लेकर आता हूं क्या बात कही है असली फ्रेंड तू ही है तू फ्रेंड नहीं है क्या शादी का खरजा तेरे को उठाना पड़ेगा ओके ब्रो ए क्योंकि ना मारने से और डाटने से इंसान बदल जाएगा ऐसा सोचना खलत है तुम्हें देखने के बाद पता चलिया है मुझे क्या हुआ जितना पैसा लेके जाओगे न वो कुछी दिन में खता हो जाएगा फिर क्या करोगे अगर टाइम पर काम नहीं मिला तो फानली वो पूली का काम करेगा फिर उसके बाद तुम बताओ क्या करोगी जब तुम्हारे बेटा बेटी हो जाएंगे फिर क्या करोगी पैसा नहीं भूख लगेगी फिर असली कहानी शुरू होगी समझी एक एक पैसे के लिए दर पे भटकना पड़ेगा उसके बाद वो परिशान होके एक दिन तुमको छोड़ देगा फिर देखते देखते रोड पे आ जाओगी तुम फिर कहां जाओगी मेरे पास ही आओगी ना दुनिया अभी नहीं करने वाला हूँ समझ गई अगर मेरी बात मानोगी तो तुम्हारे लिए अच्छा लड़का देखके तुम्हारी शादी करवा दूंगा फिर तुम जिंदगी भर खुश रहोगी अगर अपने मन का करना है तो जाओ तुम्हें कोई नहीं रुकेगा तुम खु तुम यहीं आजाना ठीक है आज अकल सब कुछ बताना ही पड़ेगा अब कुछ सुनने को बचा नहीं तुम बस आजाओ आजो आपने सामने बात करते आज़ो नहीं पापा की बात की वज़़से प्लान चेंज हुआ प्लान चेंज हो गया मतलब हम घर शोड़के नहीं भा पता नहीं लगता है मेरि शाधी करवा केही रहेंगे शाधी करवा देंगे त slang तो मेरी शाधी हो ही जाएगी हूँ अगर मेरी शाधी होगे उससे पहले तुम्हें कुछ करके दिखाना ही बैटर होगा तुमने काम करना शुरू किया ही कराईंगे देखो आज म सब लोग संभाल लेंगे तु सिर्प तयार है तु बेफिकर रहे तुने कार रेडी की ना हाँ रेडी है कल सुबार नौ बज़े गाड़ी आएगी और चार बज़े में तुमको ठाऊगा ठीक है सब हो जाएगा तुमको टेंशन मतले हैं मेरी बात सुन कल सुबह तुझे प्रश्वाती ने फोन किया था इसे चेंज कि वारे हां सब कैंसे लोगे तुम यहां पर क्या कर रहे हैं चलो चलते हैं चे यार 404 को ब्लड चड़ा दिया है जिनका सुबह एक्सिडेंट हुआ है वो कहा है लक्षमन ना हाँ 201 मुझे अपने लिए कोई दुख नहीं है लेकिन अपने बेटे के बारे में सोचके बहुत दुख होता है पता नहीं क्या होगा उसका अरे यार हर इंसान की लाइफ में ऐसी टेंशन एक बार जरूर आती है बस तुम्हें आ जाई है इतनी सी बात यार पापा की तुम्हें टेंशन लेता ही नहीं पर फर्स टाइम मेरी मां की आंक में आसू थे यार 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 मुझे फिल्मों में काम करना है अपने पिक्चर लाइन में मिरे ले कोई काम देखना यार मुझे पैसे काम आना है है वो तेरे साथ आना चाहता है जरा चहरा तो इदर दिखा तुझे क्या हुआ है यह रो क्यों रहा है मैंने तुमसे जो भी कहा वो जूट था तुमने जूट का था मतलब शूटिंग इन सबसे मेरा कोई लेना देना नहीं है मतलब शूटिंग सिंधमा और हीरो यह सब हट इसको मारेगा क्या पागल कई का चल बैड़े यहां चल बैट बैट इसके साथ इंडेस्ट्री जाके क्या फाइदा अगर तू सिर्फ एक दिन भी मैनत करेगा ना पूरे गाव का हीरो बन जाएगा फिर तेरा ही राज हाँ शुक तीन जगा देखी है एक भी मिल गई न तो हमारी लाइफ चेंज हो जाएगी तेरे पापा के पास भी तो कितने सारी प्राब्लम है उन्हें इस तरह छोड़कर जाना बहुत गलत है यार उनके लिए सोचा तो हम जरूर सक्सेस होंगे मेरी फिल्म का हिरो तो ही होगा मैं डारेक्शन करूंगा प्लीज अहां क्या अधिर यह भी हमारी बात सुन रहा है इसका मुझे तो हमारी बात मान ले रहें प्लीज नहीं प्या तो भी प्रोब्लेम प्या तो भी पिशाब का प्रोब्लेम यह पिशाब भी ना क्या बोल रहे हो आप सचे क्या कितना होगा कितना होगा पता नहीं लेकिन वहां सोना जरूर है किसी को पता नहीं है क्या नहीं उसके बारे में किसी को पता नहीं उस खाजाने के पास ना एक छोटा सा पीण है और उस पेण में पत्ते नहीं है अरे उधर कोई नहीं जाने वैसे भी वो ना बहुत बंगले के पास में हैं वहां लोग जाने से डरते हैं तुम ही बताओ कौन जाएगा वहां क्या वो किधर एक बार जारा फिर से बताना और वो उत्तरा के घर के अंदर है ओहो नाम सुनते ही में पूरी तरह से डर गया यार उदर भला कोई जाता है क्या वो बहुत ही खतरनाक जगा है यार मुझे भी डर लग रहा है यार लेकिन मेरे दादा ने बोला है तो 100 प्रतिशत सही ही होगा यार लोग क्या कहते हैं वो मुझे मत बता वो भूत वहाँ पर सच में है क्या कोई प्रूफ है अरे उदर मेरे दादा ही जाते है और कोई ने जाता है रे वो बोले है तो कंफरम ही होगा उस खजाने के पास एक छोटा सा पेड़ है मेरी बात मानो तो लेकिन उत्तरा के घर के अंदर कैसे जाना है और कौन जाएगा मैं जाओंगा एए हम इधर आये है किसी को पता चला तो बहुत प्रॉबलम होगी यार क्या रे हम उदर सीधा जा रहे हैं किसी को कैसे पता चलेगा तू एकदम पागल है अगर किसी को पता चल गया तो क्या होगा कभी सोचा है इस बारे में तुम लोग अने ला हैं यार मुझे दर लग रहता है यह दो टरा का घर यह सुनके मुझे डर हर्या हाँ यह सही किया रहा है के अंदर चल आ요 अधिर के मार्यमर गया तो मेरी बॉलिक को मेरे घर्वालों को सही सखे अर्छ दे न नहीं तो पाता देख तेरे दादा बिल्कुल सही कहते थे यार इसमें तो एक भी पत्ता नहीं है तो तेरे दादा के साब से सोना इसी के नीचे होना चाहिए अगर हमें सोना मिल गया तेरे दादा के लिए सोने की ख़ड़ाओ बनवाऊंगा यार एक काम करते हैं अभी यहां से चलते हैं बात में आते हैं चलो चला कहां गया था तू तो जड़ुआए academics रूद्रा जीन बुलाया है दो दिन से काम पर नहीं जा अब जरूर्ड आया होगा पापा मैं चला जाता हूं आप अंदर आराम कीजिए तू वहां जाके क्या करेगा बेटा अरे पापा मैं कर लुँगा आप जाए नंदर प्लीज आराम कीजिए जाहिए ताम तक यह लोट भेजना है जल्दी करो ताम तक हो जाएगा ना पड़ा पड़ा चलाओ एक भी रखड़ी बचनी नी चाहिए पड़ा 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 अंदर आना के कर रहा है बताता हूं में इस यह घुड़ा फोला था सीर्यस मेटर ने पर तुमें सुनना नहीं है नई चेंज होगे न और तु रात में मेरा फोन के निउट है पीके सो गया था गया कब आने को बोला था कब आ रहे हो मैंने इंटर्नेट पे सर्च किया है अगर इस तरह का खजाना किसी को मिलता है उसका क्या करना होता है कहां बेशना होता है सब पता है मुझे अगर गल्ती की तो सब किसा पकले जाएंगे इस सोने के पीछे कई लोग मरे है पर हम लोगों को ये सब नहीं सोचना है हमारा फोकस अलग है पर ये बात सच है सोना निकालना असान देशी है उसे वहाँ से निकालने के लिए कम से कम चार लोग तो चाहिए है और साथी साथ लाइट्स भी चाहिए हम चारों के लावा वहाँ एक पुजारी भी चाहिए लाइट्स चाहिए क्योंकि वो मंद्र पड़ेगा पूजा करना है बली भी चड़ानी है ये सब तो करना ही पड़ेगा पर में प्रॉब्लम ये नहीं है अगर गाउं में किसी कोई इस बात का पता चल गया तो हम सब की एक साथ बैंट तो बजेगी पुलिस को भी कंप्लेंट कर देंगे उसके बाद जो पुलिस धुलाई करेगी उसका खर्चा भी हमें खुद उठाना पड़ेगा फिर हम क्या कर सकते हैं तुम लोगों को क्या लग रहा है तुमने जैसा का वैसा होगा जरूर होगा दोस्तों वो अपना MPTC है ना श्रीनू उसकी कल शादी है पूरा गाउं उसकी शादी में जाएगा एक बात तो तह सब लोग खा कर पी कर इंजॉय करके सो जाएगे बिल्कुल सही टाइम है उसी टाइम हम उसकी शादी में बंप फोड़के उसकी शादी में शोर मचा देंगे सब टेंशन में आ जाएगे हमारा गाम आसानी सोजाएगे यही मौका रहेगा हम अपना पूरा काम कर लेंगे क्या बोलते हो तेर मुझे क्या करना है रे क्या रे क्या बोल रहा था हाँ तुम लोगों की इतनी हिम्मत हो गई कि तुम लोग पूरे गाओं को उड़ाना चाहते हो तुम लोग किसके पास जा रहे हो पता है उसे कुछ हुआ तो क्या होगा पता है पता है तुम्हे बेवकुफ कहीं के आखिर तुम लोग उथारा के बारे में क्या जानते हो अगर तुम लोग उसे छेड़ोगे तो पूरे गाओ में सब को मार देगी उसके बारे में क्या जानता है रे उसके बारे में क्या पता है तुम्हें सर गल्ती होगे माफ कर दीजे ऐसा फिर से नहीं होगा माफ कर दीजे पुलिस टेशन में ले जाकर तुम लोगों के हट्डिया तरवा दूगा तू इधर आ तू अपना दिमाग किसी और काम में लगा ऐसे कामों में नहीं इसमें बहुत खत्रा है वाहर लोग क्या बोलते हैं वो सब सुना नहीं फाल तू कामों में दिमाग मत चला समझ में आया जा जा के काम कर अरे जा यहां से इसकी तो है तुम्हारे पास सिर्फ दस मिनिट है स्वाती फिर मेरी माँ आ जाएगी जो भी करना है जल्दी करना ठीक है क्या हुआ मूं क्यों लटका है वो छोड़ो मैंने तुमसे क्या कहा और तुम क्या बोल रहे हो पैसवगा बोला था ना इंतिजाम कर रहा हूं इतना असान थोड़ी है टाइम तो लगे गई मैंने लोन के लिए अपलाई कर दिया है अगर असानी से लोन मिल गया तो कोई न ने टाइम दिया था याद है ना याद है बाबा इसलिए तो उस रूद्रा के हां काम कर रहा हूं वरना उस टकले के पास कौन काम करेंगा वो तो कुत्ते को भी खाना नहीं देता तुम्हें देगा तुम भी क्या कर रहे हो अरे खाली बैटनेस अच्छा कुछ तो करूं न स्वाती मेरी बात सुनो मैं जो कर रहा हूं हम तोनों के लिए कर रहा हूं तुम बढ़ बार बोलती हो तो मुझे बहुत तकलीब होती है अ तुम मुझसे प्यार नहीं करते हो ना अब ये प्यार की बात कहां से बीच में आ गए यार सम्झाना बेकार है पता नहीं तुझे क्यों लगता मैं प्यार करते हो मेरी बात तो तुम कब सुनते हो हमेशा ऐसे ही नहीं सुनूगा अब तुम्हारी क्या मैं किसी की बात नहीं स फिर मैं कौन हूँ मैं तुम्हारी फैमिली नहीं हूँ ठीक है छोड़ो मुझे तो सबसमझ में आ गया है सबसमझ में आ गया तुछ पर यकेन किया मैंने मेरी लाइफ मैं ही देखूँगी जा जब मर जाओंगा ना ताब पता चलेगा अब सोच रही हो कि मैं डेरा रहा हूं कि दुनिया में बहुत लोग बिना प्यार के जीते हैं ठीक है जी लूँगा अरे यार चो लव में होते हैं वो लव का कौन सा मंत्र बोलते हैं यार याद नहीं आ रहा है या बेयोतिफूल लव क्या रे नागी यहिसा बोलते हैं अब आ हो मंत्र बोलो ना बोलो बोलो बोलते क्या नहीं हूं बोलो बोलो ना अरे ओपागल तेरी तो आखर तो मुझसे चाहता क्या है य Smells परेशान कर रहा हैं एक तोरफ प्यार दूसरी तरफ फैमिली दोनों के द अच्छा तो इतना जूट बूली क्या वो तो बहुत जूटी है मारना मता कल मैं मंदिर जा रहा हूं फिर तुमको ही श्राप लगेगा बोलना मता अपे दोस्तों के मेरे प्यार का मजा को रहा है पता है मेरे जैसे अच्छा लड़का उस लड़की को मिले का नहीं बता रहा ह अरे रोकर हमारी इजट क्यों निकाल रहे हो रुको रुको औरत के हाथों से हरना यह कोई नई बात नहीं है रोना बंद करो यार अब चुप करो भाई चुप करो यार बड़े आये बताने वाले तेरा यह चलता ही रहेगा और वह किसी के साथ भाग जाएगी चली दर से श हुआ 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 है कावे लियां जल्दी क्यो टाया दिया तेर अने जल्दी को ज़ा दिया हुआ है में को हुआ है कि अ थाआ है मा इमा मा मा क्या कर रही है किस से मिलने आई है बोल ना सुबह सुबह साथा अटिट्यूट मत है सौरी बोलो सौरी किसको बोलो कहा ना सौरी बोलो और यहीं किसे बोलना ना सौरी बोलो ना थीक बोलना ना सौरी बोलो दोली बोलना सौरी है भी сторонर विख हार बोलो जाई त्रकाwarm किसर अब अब निकलो छी तुम नहीं सुद्रूगे ऐसे ही मरो अरे स्वाती सुन लेगा अंदर बोलता हु सौरी अंदर आने के बाद बुलोगे हां मैं क्या चोटी बच्ची हूँ कि अंदर जाकी सौरी बोलोगे मनाने के लिए कि अंदर क्या होगा मुझे अच्छे से पता है समझें इसलिए जाने दो उस्पाइज मैं तुमसे एक बार क्या जिन्दगी भर सौरी बोल सकता हूँ इतना प्यार करता हूं तुमसे अपनी जान भी दे सकते हैं ख्यारे अशोक मम्मी पापा हॉस्पिटल गए हैं इसलिए घर में यह सब कर रहे हैं ऐसा कुछ नहीं दीदी वो तो बस मेरे कपड़े दोने आई थी और कुछ नहीं कपड़े दोने आई थी उतारने आंटी को आने दे बताती हूं ओए फिर से मैं तुम्हारे पास आई हूं यह सोचकर एक्साइटमत हो ना तुमको सेटल होने के लिए टाइम दिया है याद है ना ओल्रेडी उसमें चार दिन हो गए हैं वो काम करो अब यह जानेवन तुमको नहीं बोला होने वाली बीवी को बोला है कम से कम यह पचास किलू जरूर होगा अगर तीस लाख रुपय केजी भी हुआ तो तीस इंटू फिफ्टी कितना हुआ ए भगवान पंदरा करोड इसके बारे में सोचकर ही कितना मजा आ रहा है अब मैं इस पंदरा करोड को तीस करूंगा फिर तीस को साथ पिर देखना इस गाहों के आस पास भी कोई मेरे जैसा अमीर नहीं होगा सब मेरी ही बात सुनेगे पिर जो चाहे मैं वो कर सकता हूँ जो दिल में आएगा वो कर सकता हूँ कर दो कर दो करूँ कर दो हुआ हए हुआ इतना खुश लग रहे हुआ हुआ है. तो तुम सच में डांसकरों, खुशी से पांगल हो जाओगी? हां ठीक हे कोई प्रोब्लेम नित नहीं बताऊ नहीं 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 चार दिन के बाद बताऊंगा तब डांस करना अभी जाओ तूम मेरे लिए चया बना करसुन लगी में लेकिन वो अशो कि यहां कि वाया है तुम झाकर उसे बात कर उसनों उसको जाएकर बोलो कि पैटरी में बहुत ज्यादा काम है, वो वहां चला जाए, जा रहा है, जा कर बोलो, और तो पी भरोसा नहीं करना चाहिए, इनकी पेट में बात नहीं पस्ती, अगर इसे पता चल गया, तो ये खुशी में आकर पुरे गाउवाल को बता देगी, इसे कहीं और ले जा कर अब तुम लोग देखना कैसे मैं चक्के पे चक्का मारता हूँ, एक ही बड़िया बॉल्फ हैंके से आउट करते, ठीक है, रड़ी है, तो इतना बड़ा हो गया है, फिर भी तो इन छोटे बच्चों के साथ खेल रहा है, तुमें उससे मतलब क्या, तुमें क्या चाहिए, तुमें जाना है, थोड़ा जल्दी घर आजाना, वो लाओ ये लाओ, और कुछ काम नहीं है तुमको, बैट से मारूँगा, चलो घर चलो, जाओ, खाने के लिए घर आएगा ना, तब बताऊंगी मैं तुझे, उसको छोड़े तुम लोग बॉल डालो रहे, आरे लापो, स शर्मा गया है, हाँ, 삶ाण के वारी, सब ठीक है, क्या मोनिका सब ठीक है ना, तुम्हें मैं आभी तक याद हूं क्या, wanting मोनिका, तुम तो मेरे दिल में हो, और हमेशा रहोगी, और दिल से निकाल भी नहीं सकता, वो क्यूं, तुम बहुत खुबसूरत हो और हैदराबा सब्सक्राइब में रहती हो तो किसी से प्यार करती हो क्या है ऐसा कुछ नहीं है एक काम करो तुम इससे पहले कोई देख लिए मेरा नंबर ले लो एक मिट्र बूल डबल नाइन जिरो एट रखाएगा इसे दो दिन में माल के अगाओ रखाएगा आसेट मैं बात कर लूंगा हाँ ठीक है ओके तुम्हारे एक्जाम से ना ठीक से पढ़ाई कर रहे हो ना तुम जूट मत बोलना मुझे से पढ़ाई कर रहा हूं मैं एक मिनिट इधर आओ ना प्लीज अरजंट पैंटर है एक मिनिट इधर आओ ना तुम जाओ ओके दीदी, एक बार इधर तो आओ प्लीज, दरसल तुमसे कुछ बात करनी है, क्या हुआ बोलो, रात को अरजुन रिडडी मोवी देखा था, फिर, उसमें साथ आठ है, अभी मेरे फ्रेंड ने आरेक संडरेट सिनिमा दिखाया था, उसमें भी पांच छे है, क्या है वो, वही, kissing scenes, देखो नागी, मुझे ये सब बिल्कुल पसंद ही, हम तु लवर है ना, इसमें गलत क्या है, एक तो किस दे सकती हो, लीज, मैं जा रही हूं, जाओ, जाके उन बड़े लोगों से बाते करो, इस उमर में उन लोगों से दोस्ति के हूं, हम जैसे जवानों के साथ साथ दोस्ति करनी चाहिए न, स्वाती से दोस्ति करो, मैं किसी स्वाती को नहीं जानती हूं, उसके साथ दोस्ति करना है, समझी पागल, हाय स्वाती, भाय स्वाती, खाना खाया क्या स्वाती, स्वाती, ऐसी बाते करनी है, वो भी मुझे ही बताना पड़ेगा क्या क्या क् वो तुझे और कोई काम नहीं है क्या बे कोई भी लड़की देखिये नहीं कि चालू हो गया और अपना मुह लेकर इदर क्यों आ जाता है और कोई मुहला तुझे नहीं दिखता है क्या पालतु काम के लिए यही जगह मिली है अर्चुन डेटी देखा है क्या आरेक तो चपपल से मारना चपपल से मारना तो बहुत पिटेगा मेरे हाथ से क्या हुआ क्यू नीम से उठा रही हो तुम को क्या दिखा रही हो मुझे क्यों रही हो थाल हो बता हाइँ है क्या होगे इसे अ है ऐचालक ऐसे क्यों कर रही है कि इधर क्यों सो रहे हों क्या हुआ उठो उठो ना क्या हुआ वो खार आया है क्या आपको जाओ फ्रेशो करा जाओ चाहे लेकर आती हो आपके लिए सुनो में आरे हुं क्या हुआ था इस रात में पूरी तरह में अन्हें के और अब चाहे बनाने काई हां कि अनल बेकर कि को हुआ है ऐसे क्यों आवाज कर रही हो मैंने नहीं किया मैं सच कह रही हुआ तुम ही कर रही थे नहीं तुम ही कर रही थे नहीं किया जा के काम करो अब फिर से भाग गए यह क्या कर रही हो जूट पुट का नटा कर रही हो जाओ जाओ यहां से अखिर इन औरतों को हो क्या गया है भूत चड़ गया क्या इन पर क्या श्रोल हुआओ यहांत intuition कर रही है। भून डल्म कर दो दो वाह पत्वा जाओ। स्वाथी कि अगर तू रोना बंद करें है अगर तू रोना बंद नहीं करेंगे तो फिर मैं भी रोना शुरू कर दूंगा तुमको कितनी बार बोलने से करें तुम नहीं सुनोंगे न मैं क्या सबने देख रही हो मेरी लाइफ में क्या हो रहा है अगर शादी हो गई न तो तुम मेरी मौत देखोगे ऐसी बात मत कर स्वाती तुझे लग रहा होगा मैं नॉमल हूँ पर अंदर से मैं भी बहुत जादा दुखी हूँ मर्द हो ना कुछी सब्सकें तुम कुछ भी बोलो तुम्हें पता है ना तुमारे मेरी जिंदगी कुछ नहीं पढ़िया कोशिशीं नहीं करते掰掰 मैं कि बंगत क्या करने के लिए सोच रहा है कि कुछ नहीं कुछ समझ Sergey नहीं भी सब्सक्राइब और मैं देख लूँ गा स्वाती की सादी किसे और ये मुझे पता है मैं उससे बात करूंगा फिर भी वह नहीं सुनती है तो उसका क्या करना है मुझे पता है तुचल कि अ कि कि अ अ कर दो! के वह बहुत – के लुद बहुत – देखो अगर हम लोग नहीं समझे ना तो यह लोग वाले की रड़कों को छोड़ेंगे नहीं भाई देखना यह रादू भाई के साथ आ रहा है उसे जाके पुछेंगे अगली बाद करके देखेंगे अरे भीकारी हर वक्त खाने के बारे में सुचता है अरे वो खेलने वालों के लिए बेवस्ता होगी तेरे जैसे लोगों के लिए नहीं फालतू में गुमते हो कोई टीम बना के तुम भी क्यों नहीं क्या है इनको क्या पता स्पोर्ट्समेंशिप क्या होती है कबड़ी कोई पास नहीं है राद राद भर दारू पीते हैं लोग पैशन चाहिए उसके लिए तुझे कबड़ी खेलना या नहीं खेलना तू डिसाइड कर फालतू बाते मत कर यहां पर हम तेरी बखवास सुनने नहीं आए तुमें डाल रहा है तूब बात कर नहीं पंड़ी साना पता नहीं नहीं ब्हां पना यह आए बस यह कुछ अद़ा वह भौकर रहा है अब तो मैच में देखेंगे तुझ में तो बहुत ही गोए है तो भात करने के लिए तो पिर जगड़ा क्यों घली है रहे किया यह जिए इसका मूँ देखने से पता चल रहा है यह हार गया होगा कि अधिकर शेकर उठ एक इसे क्या पिलाया उठीचुने राया मर वर्दों नहीं गया यह ऐसा कुछ नहीं यह देख अभी उठेगा बस तुम लोग एक सेकंड रुगो की चल रहा ओरो निषक को क्यों क्या कर सकता है कै क्या कर सकता है क्या क्या कर सकता है शाओ देखो आपि एक बात करो रहे हैा है तू बंधा हुआ है कोई फैदा नहीं है ए मुझे कहा लेकि आया हो तुम गो लेकी को आ यह जा बीच में नाले ऊपर से बारिश भी तो किड्नापी हुआ होगा ना यह क्या मज़क लगा रखा है मैं किसी को नहीं छोड़ने वाला इस आदमी की बुद्धी नहीं बैल बुद्धी है अब थोड़ा तो लॉजिक लगा अब हम चार लोग है तू अकेला क्या उखड़ लेगा सिर्फ पिटेगा समझा आगे नीची कर अच्छा मेरे गेम से डर गए तुम लोग इसलिए किनाप ले तू तो बहुत बड़ा प्ल तुम्हारी जैसी मन्हुष शकल वाले लोगों की विज़े से प्यार करने वाले मिल नहीं पाते हैं तू रुक्रे ऐसे छोटे बच्चों की कहानी की तरह उसे समझाओगे तो क्या समझ में आएगा जल्दी जल्दी सिन्मा के जैसे बोलना है अरे नागू घर में मोटी ला में लोग नहीं बोलने वाला हूं मेरी बात ध्यान से सुनो किसी को भी आने दो स्वाति की शादी तो इसी के साथ होगी अगर उसके बाद भी उसकी शादी हो गई तो सुहाग रात यहीं मनाएगा तेरी इज़त पूरी चली जाएगी समझ में आए क्या इसके आगे मुझे लोग हो यार तुम लोग साड़े नौ बचे शुरू होने पहले यह गंटा लेट हो चुके हैं यहां क्या कर रहो हो यहां कैसा पहना हुआ और खुद को देखो चलना निय क्या तुम लोगों को अरे बाई क्या हुआ इनके साथ अध यह बात पहले पूछनी चाहिए थी त तुम सब लोगों ने मिलके यह किया क्या करना पड़ा भाई जिन्दगी को बच्चों का खेल समझ रखा है उसने कल फोन किया था शादी के लिए मना कर दिया कल उसने उन लोगों को दमकिती थी एक बात याद रख लो तुम है अगर उसने सा कुछ किया ना तुम मैं उसे छो और आपके हिसाब से काम ढून रहा है वो और कितने दिन के बाद वो सुनो दशाहरे तक वेट करता हूं फिर ना मैं तुम्हारी सुनूंगा न किसी और कि सुनने वाला हूं समझ गई ना यार छोटा सा कंफ्यूजन है तेरे बाप ने तुझे मारा या तुने अपने बाप के चाटा मारा यह यहलो कॉपी कितनी खुबसूरत हूँ कॉफी लो ना कैसी है कॉफी तेरे जैसी है मरजा तू मारने के लिए ही इसमें जहर मिलाया है मरजा तू मरजा मैंने ही इसमें जहर मिलाया है मरजा तू मरजा तू मारने के लिए जहर मिलाया था मरजा तू आख अ घ एप लुख आग आगा हुआ इब एन एड़ एडरा तो दे एडि़ मैं एडिज़ा एडरा एडरा आगार! हुआ है आखिर तुम लोग उठारा के बारे में क्या चांगते हो अगर तुम लोग उसे छेड़ोगे तो पूरे गाउ में सब को मार देगी स्वामी में रुद्रा बोल रहा हूं यां बोलो क्या हुआ क्या बोलो स्वामी दस दिनों से घर में कुछ अजीब सी बाते हो रही है लगता है घर में कोई भूत घुसा आया है क्या करूँ समझ नहीं पा रहा, कब आएंगे स्वामी मैं बाहर हूँ, आने में मुझे एक हफ्ता लगेगा अच्छा ठीक है स्वामी ए भगवान ए देव, अरे कहा हो तुम एक काम के लिए बाहर आया हूँ जिजाजी अरे भाई, यहां बहुत परिशानी हो गई है तु जल्दी से आजा, तुससे जरूरी बात करनी है ठीक है, आता हूँ हाँ, ठीक है सिर्ड जी सेट जी क्या सेट जी आप यहां सो रहे हो मालकीन पूरे घर में ढून रही है आपको किदर जा रहे हो सेट जी क्या हो गया, क्यों बार रही हो, क्या हो तुम्हे कहा गये थे आप दो दिन से, कहा गये थे तो क्या मैं दो दिनों से यह नहीं था क्या हुआ है आपको कुछ जरूरी काम से गया था क्या ऐसे ही गये थे ध्यान नहीं दिया ऐसे ही चला गया एक बार खुद को देख लो पता चलेगा चलो आके नहालो मैं नहीं नहीं होंगा मुझे एक और काम याद आ गया परशुराम हाँ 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 क्या हुआ क्या हुआ साब तुम्हें काम करो हाँ जाकर सब लेकर आओ ठीक ठीक है मर्दों को और तोंको नहीं समझें हाँ जा चल्ดी जा कर भाई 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 थाई झाल झाल कैसे हो जिजाजी और देव आगया तू क्या हुआ? क्या हुआ जिजाजी? क्या हुआ? क्या हुआ आपको? क्या हुआ? सब ठीक है ना? जिजाजी और कुछ चाहिए क्या? इदिय से कुछ महगवाना है क्या? लगता है तेरी दीदी को किसी भूत ने पकड़ जिजाजी आजकल भूत की दर होते हैं? पांगल होगे क्या आप? अरे बिवकूफ! बै अपनी परिशानी तुझे कैसे बताओ? अरे मेरी हालत तो देख उसने मेरी ऐसी धुलाई की जैसे कपड़े दोते हैं? देव तेरी दी जीजाजी जीजाजी सब ठीक हो जाएगा आप क्या हे आवास तुने यवास की और मुझे भी सुनाया जीजाजी मैं हुणी आप फिलो आप क्या आप क्या आप आ आए आप आता हूं प्हुट्टिक अप अप hm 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 हम पहँ प्रुदों एक भाइब को अजया है यह तो यहां कर सोगया, अरे देव, यह देव, इसकी तो फुल पीके यहां के लुड़क्या यहां का सके लुड़क्या जो सूत काना की साय काल, यही जो यह दो सुभा। कर दो कहां गया मतलब सुना कहां चला गया उत्रे लेके चली गया जिसके बाद सिर्फ ताकत होती है वो निन्यानवे लोगों कुमार के सिर्फ एक आदमी को डराता है पर जो दिमाग से ताकतवर होता है वो एक को मारता है पर डराता सौपर फुत्रा के घर में खजाना पता चलने के बाद उसको वहां से निकालेंगे कैसे सबसे बड़ी परिशानी वही थी इसलिए हमने एक आदमी को चुना जो ये काम करेगा और वो था रूद्रा हमने जान बूश कर अपना प्लैन रूद्रा को सुनाया मेरा प्लैन सुनने के बाद रूद्रा ने वहां से सुना निकाल लिया जैसा मैंने सोचा था सब कुछ वैसे ही हुआ उसे भूत से डरा कर उसके घर से सुना चुरा लिया हम वहां प्लैन जार से सुनाबरा प्माड़ कर अपनावते जार रूद्रा कर रहां से सुनाबरा का रहां से का एक चुरा कर दोद्रा रार में अ झाल झाल ये ट्वे सूपब हैं ये है हीरो का कमाल और तू वेस्ट फेलो हमेशा बेकार की आइडियास देता रहता है ऐसा आइडिया कभी बताएगा तुने आप तेरे जैसे लोगों के रहने से ऐसे आइडिया आएगे ना और क्या आएगा एसे बेकार की बाते ही बोलते रहो मतलब तूने अपने गाओं के सबसे शाती रुद्रा को बे उकुब बना डाला है शाबाज बोल रहे बोल बोल पता किस ने चोरी की पता है नहीं पता है किसी बोले ही शोड़ूंगा और मोनिका तुमको बैंड दिया था कि पूंको ही दिया था था न उस रात को भूल गई मुझे कब दिया आए थीन उस दिन आया थीन उस दिन करें पी अछिलिक किया मेरे साथ था मुझे क्या पता तुम नहीं हो क्या है confidence फोबड़ दो कौन है तुम तुम तुम्हारे इस ड्रामा में उत्रा भी शामिल दिक्या कि अरे यार मुझे भी देना थोड़ा तु बच्चा है तुझे नहीं पीना चाहिए मतलब कि सोना दिवराज के पास था इसलिए वो मर गया लेकिन अब तो सोना तुम्हारे पास है तुम्हारा क्या होगा क्या हुआ होगा वो भुतनी इनके पीछे आई होगी इसलिए मैं ऐसा एडिया नहीं देता हूं समझ गया क्या तू ऐसे पागलू की तरह बाति मत करो उत्तरा सोने के लिए क्या कहा हुआ हुआ अलतर उनके लिए यहाँ आया है थूल आपि यहाँ के अपाला हुआ QUE मैं के आत्स आबापरियाहाँ है थयर शहीं को शगाशाश्या जाब शड़न enact आर पाश्या कश्याकि शरींरे हुआ जाजुल्टीज ए किकि एस दुनीया नहीं चेहाँ को पापि मेरे लिए कुछ इंपोर्टन्ट है तो वो तुम हो सिर्फ तुम तुम मेरे लिए बनी हो सिर्फ मेरे लिए अज़ा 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 गया वो वापस नहीं आएगा कितने दिन तक दुख मनाओगे जाओ सोजाओ बेटी मैं भी घर जा रहा हूँ कितने अज़ा रहे हुआ करेंगे कि अपिर नहीं करेंगे माफ़ कर दीजे अपिर नहीं करेंगे माफ़ कर दीजे कि तुम लोग पर चौनी करोगे इतनी हिम्मत आई कहां से नहीं नहीं चौनओं नहीं चंडाइघ रखा है जब तक मेरा सोना नहीं मिलेगा जब तुम लोगों को नहीं चौनओंगा थाट अध अब उत्रा ने देवराज को मारा ये तुम्हें और हमें पता है लेकिन उस रुद्रा ने तुम्पे मड़रा केस्ट डाला हुआ है अब कैसे बाहर निकलोगे मेरा मतलब है तुम तुम प्रूफ कैसे करोगे बेवकुफ मेरे साथ काहनी तुभी सुन रहा ना तु तुझे कोई डाउट नहीं हो रहा है सब कुछ मैं ही पुछू हूँ बेवकुफ पूछ तुम बाहर कैसे जाओगे मुझे यहां से बाहर निकलना है तुम लोगों को हेल्प करने हो देखो इसका प्लान काहनी सुनाने क के लिए क्या बोला सारा के समारी उपर डालेगा यह सब नहीं होगा हम से यह होगा क्या हुआ है है बस इतना सही है चुटकी चुटकी में कर देंगे सब्सक्राइब बताता हो है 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 अलो ब्रो यहां पर यहां पर तुम कोई सॉफ्ट्वेर इंजीनियर है क्या जो लिख सब्सक्राइब के लिए तैयार हो रहा होगा क्या अरे फिर से बकवास अरे रिकमेंडेशन वहीं काम कर रहे हो ना इसे अच्छा हमारे साथ मिलके चोरी कर लो ए पालतों की बाते मत कर लेगा क्या कर लूंगा बताता हूं अच्छा तुम्हारी अपरे हड़ी पसली एक कर तब समझ में आए गा कई फाल ए द्ला में तो अंदर आ हो अब यादाउ हरा हूं अब यां अफ्या पर और या यहां इन दा बकवास की तो जेल नहीं होस्पिटल में मिलोगे सप्चाल एचाए लेगे या भाई फोन कि यहार पिश्वारे बहुत पर बहुत जोरू कमारा है बहुत अब्सक्राइब है आशोग बोल पांच मिनट में बहार आ जाऊंगा तिर अमलग तिर तुम दोनों भी लोसा निकल जाना रे यार थैंक्स बाई दर्या मत्सट जी उस साई को फोन करके ना अशोग को बाहर निकालने के लिए बोलिये बहुत उसे मारना नहीं छोड़ दो उसे बहारा हूँ चलो निकलो हाँ हाँ तु आपनी आपकात भूल गया क्या जुँ अपना मुझे उल्लू बनाया तु मैं रुद्रा हूँ पूरा गाउं मेरे इशारे पर नाचता है और तू मेरे साथ मेरे साथ गेम खेलेगा इस राज्य को इस राज्य को मैं कंट्रोल करना चाहता हूँ तूने मुझे बेवकुब बनाया तुम सब का नसी मेरे पैरों के नीचे है मैं नाचने को बोलू तो नाचना है मैं मरने को बोलू तो मरना है तूने मुझे धोका दिया धोके बास कही कर आगे बढ़े तो स्टकले की गर्दन तोड़ दूगा अब सुन जो बोल रहा हूं कान खोल कर सुन जगळा बंद कर तेरे फाइदा की बात है समझा गाउवालों को पता चला ना कि तू मुझ से फिट क्या है तो तेरी इज़त तो वैसी मिटी में मिल जाएगी तेरी आउकात क्या है बे मैंने जो भी किया था उसके लिए तूने मुझे अभी मारा मैंने तुस्से मार इसले खाई क्योंकि मैंने मार खाने लाए काम किया था अब हिसाब बराबर मैंने तुझे उल्लू बनाया इसले तू मुझे धोके बास बोल रहा है न तो तू क्या है जो तू गाउवालों के सा तुने नहीं मारा तु कुछ नहीं जानता है नहीं मारा तेरे साले को कि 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 पूं कि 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 एड़ा, कि एड़ा तुने पुलिस वाले को तो पहले ही भेज़ दिया आप किसे देख रहा है मतलब देव को तुने मारा और उसके लिए मुझे फसाया देव राज को तुने क्यों मारा रहे वो नॉर्मल इंसान नहीं था वो स्ट्राइको था उसने सर्फ पाप नहीं किये थे गोर पाप किये थे उससे तो बहुत पहले मार देना चाहिए था एक बात बता अगर तेरी बेटी को उसने रेप करके मार दिया होता तो तू क्या करता जंगल के बीच किसीने तेरी बेटी को वहां ले जाकर उसका जानवरों की तरह रेप किया होता तो तू क्या करता तु जी पाता क्या इसलिए उस राक्षास को मारा इसलिए उसे मारने का मुझे कोई दुख नहीं है समझा देख मेरी और तेरी डारेक्ट कोई दुश्मनी नहीं है रूद्रा पर अगर तुने ज्यादा दिमाग लगा के मुझे परिशान किया तो इस बार मैं ऐसा दिमाग लगाऊंगा कि तू गया अरे अशुक एई देख मुझे कोई लफडा नहीं चाहिए सोना मैं लेकर आया था न तो उसमें से मुझे भी कुछ मिलना चाहिए न तो साफसा बोल तुझे वहां से पाईवे सोने में पार्टनर्शिप चाहिए उस सोने में से फोटी कौड़ी नहीं दूँगा वो गाउं का है गाउं सुन एक नई जिन्दगी शुरू कर गोपी राधा गोपी राधा गोपी इनसान के पास तो दिल ही नहीं होना चाहिए गोपी प्यार करने वाले तभी एक साथ होते हैं जब उनकी किस्मत उनके साथ हो ये दुनिया तो हमारे पवित्र प्रेम को नहीं समझेगी गोपी इसलिए हम लोग मौत से मिलकर अपने प्यार को अमर कर देंगी हमारे प्यार की सब कस्में खाएंगे राधा हाँ गोपी हम दिखा देंगे तो डार्लिंग पास में ही एक कुवा है चलो चल के वहां कूद जाते हैं कूदने के लिए एक बार बूल कर तो देखो गोपी तुम्हारे लिए कूद भी जाओंगी राधा हाँ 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 गोपी अगर मरना ही है कहीं और जाओ यहां क्यों टाइम बर्बाद कर रहे हूं कटेद सर केमरा को अगर हम लो एंगल से रखकर टॉप एंगल की तरफ देखे तो सही होगा अबे पागल वो क्या कर रहे हैं वो क्या कर रहे हैं कहां से हैं तू मनिपूर से यहां कब से सर दो दिन से कितनी फिल्मों में काम सब्सक्राइब कर रहे हैं तो यहां पर रहे के तुझे काम अच्छे से सीखना होगा बात समझ रहा है ना अगर ऐसे करेगा तो ज्यादा दिन ठीकेगा नहीं अगर जिए